बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सरसाइज क्वेश्चन 4.26 आपने कंस्ट्रक्ट करना है four to sixteen line decoder और उसके लिए यूज़ क्या करनी है? Five two to four line decoders with enable input. तो five components two to four line लेने हैं और उससे ये डिकोडर आपने कंस्ट्रक्ट करना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं। कंपोनेंट हमने यूज़ करना है two to four line decoder with enable input. ये इसकी ब्लॉक डायग्राम होगी। दो इनपुट है और फोर आउटपुट लाइंस और ये इनेबल इनपुट है। और इनेबल इनपुट वन क्योंकि ये एंड गेट्स के साथ बना हुआ है, ये एंड गेट्स के साथ हो या नैंड गेट्स के साथ, इनेबल इनपुट वन ही इसको एक्टिव करेगी और अगर ज़ीरो होगी तो इसको डिसेबल कर देगी। तो इनपुट लेते हैं, फोर टू सिक्सटीन लाइन बनाने हैं, तो फोर इनपुट्स हैं, उसको आप डेजिग्नेट कर दें A naught, A one, A two, A three. तो इसको फाइव कंपोनेंट्स यूज़ करने हैं, उसमें फोर कंपोनेंट्स तो आप इधर ले लें, two to four with enable input, एक और कंपोनेंट थर्ड और एक और। तो आपने फोर कंपोनेंट्स लिए two to four line decoder के। और ये जो फर्स्ट इनपुट के टू बिट्स हैं, टू इनपुट्स, ये आपके two to four line decoder की इनपुट क्योंकि टू है, ये ए नॉट ए वन तमाम डिकोडर की इनपुट पे अप्लाई कर दें। जहाँ तक ये दो इनपुट्स का ताल्लुक है, इसके लिए fifth two to four line decoder ले लें, टू टू फोर लाइन, और ये आप इधर अप्लाई कर दें A two to A three. और इस डिकोडर के ज़रिए हमने इनको ड्राइव करना है, इसलिए इसकी जो आउटपुट लाइन डी नॉट है ये इसकी इनेबल पे ज्वाइन कर दें, डी वन को इसकी इनेबल के साथ, डी टू और डी थ्री इनकी इनेबल। तो ये जो आउटपुट लाइंस हैं ये आपने इन डिकोडर्स की इनेबल पे पहुंचा दें। तो ये आपकी कंस्ट्रक्शन हो चुकी है। आपने फाइव डिकोडर्स लिए हैं, one two three four five. Size क्या है? Two to four line decoders का। और इनेबल इनपुट के साथ इधर इनेबल इनपुट की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली आपका सर्किट डिज़ाइन हो चुका है। अब हम ज़रा वेरीफाई कर लेते हैं कि क्या इस तरह की कंस्ट्रक्शन फाइव इन डिकोडर्स के साथ क्या एज ए होल ये four to sixteen line decoder का रोल प्ले कर रहा है या नहीं। उस वेरिफिकेशन के लिए हम इनपुट लेते हैं।
ज़ीरो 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 ज़ीरो, ये zero zero A naught A one इधर अप्लाई कर दें और ये ज़ीरो ज़ीरो ए टू और ए थ्री पे अप्लाई कर दें। हमें चाहिए, ये आपकी इनपुट है ज़ीरो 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 ज़ीरो, आपके एज ए होल जो कंप्लीट सर्किट है उसकी जो आउटपुट है D naught up to D fifteen, यहाँ पे देखना है कि ज़ीरो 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 कौन सी लाइन को एक्टिव करेगा और कौन सी इनएक्टिव रहेंगी। तो ज़रा इस कंस्ट्रक्शन को पहले देख लें। इस ज़ीरो ज़ीरो पे इस डिकोडर ने, क्योंकि डिकोडर एक टाइम पे एक ही आउटपुट लाइन को एक्टिव रखता है और बाकी रिमेनिंग लाइंस इनएक्टिव होती हैं, तो ज़ीरो ज़ीरो पे कौन सी लाइन एक्टिव होगी? डी नॉट, और ये इनएक्टिव होंगी। तो यहाँ पे वन प्रोड्यूस होगा और इधर पे ज़ीरोस। इस वन क्योंकि ये इस इनेबल के साथ है, इसको एक्टिव कर देगा, इनेबल बना देगा, और ये ज़ीरोस इनकी इनेबल पे होने की वजह से इन तीनों डिकोडर्स को डिसेबल कर देंगे। तो ये इस तरह की, की फॉर्म बनेगी। तो ज़ीरो ज़ीरो ने इसको एक्टिव किया वन, यानी डिकोडिंग की, और ये ज़ीरोस उसकी वजह से ये इनेबल हो चुका है और ये डिसेबल, और ये ज़ीरो ज़ीरो इन फोर्थ फोर के फोर डिकोडर्स की कॉमन इनपुट्स हैं। इस इनेबल पे तो ये डिकोडिंग कर सकेंगी, डिसेबल में इनपुट कुछ भी हो तो आंसर ज़ीरो होता है। इस ज़ीरो ज़ीरो ने इसकी डिकोडिंग करनी है तो ज़ीरो ज़ीरो पे इन फोर लाइंस में किसने एक्टिव होना है? डी नॉट और रिमेनिंग ज़ीरोस। ये डिसेबल होने की वजह से इनपुट कुछ भी हो सारी की सारी ज़ीरोस होंगी। तो आपने देखा, आपने ज़ीरो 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 ये इनपुट पे दिया और जो सिक्सटीन आउटपुट लाइंस हैं वो आपकी ज़ीरो ज़ीरो पे डी नॉट एक्टिव है और रिमेनिंग सारी ज़ीरोज़। एक और इनपुट ट्राई करते हैं। अगर हम इनपुट लेते हैं वन ज़ीरो वन ज़ीरो, इन दो को इधर अप्लाई कर दें और इन दो को इधर अप्लाई कर दें, जो कि हमारा डिज़ाइन है। वन ज़ीरो इस इनपुट ने, इस डिकोडर ने कौन सी लाइन एक्टिव रखनी है? One zero D two line, ये वन होगी और रिमेनिंग ज़ीरोस। इस वन की वजह से ये इनेबल हो जाएगा और ये तीनों उन ज़ीरोस की वजह से डिसेबल हो जाएंगे, ये फॉर्म बनेगी। ये एक्टिव हो गया और ये तीनों के तीनों डिसेबल हो चुके हैं। वन ज़ीरो क्योंकि कॉमन इनपुट्स हैं इन तमाम फोर डिकोडर्स की, तो यहाँ पर तो डिकोडिंग होगी वन ज़ीरो की, ये तीनों डिकोडर्स ज़ीरो ही प्रोड्यूस करेंगे डिसेबल होने की वजह से। तो वन ज़ीरो डी टू यानी थर्ड लाइन, इसकी डिकोडिंग होगी। ये आप अगर इसको एज्यूम कर लें ज़ीरो लाइन, वन टू, ये आ जाएगा टू लाइन, ये एक्टिव हो जाएगी और बाकी ज़ीरोस, और इन की ज़ीरोस इनेबल इनपुट होने की वजह से ये सारे के सारे ज़ीरोस प्रोड्यूस करेंगे। तो आपने देखा, आपने इनपुट दी वन ज़ीरो वन ज़ीरो, यानी इसका डेसिमल इक्विवेलेंट है टेन। तो देखते हैं एज ए होल ये सिक्सटीन लाइंस में थ्री तक ये है, सेवन तक ये है, एट नाइन टेन, टेन ही एक्टिव है और रिमेनिंग इनएक्टिव है। एक चीज़ और आपने देखी होगी, ये इसकी हर डिकोडर की आउटपुट लाइन ज़ीरो से थ्री तक होनी चाहिए, क्योंकि हमने कंटिन्यूएशन के साथ इनको फोर की जो आउटपुट लाइंस हैं उनको सिक्सटीन बनाना है, तो वही ज़ीरो से थ्री तक ये है रखा है आपने, और इन फोर लाइंस को आपने कंटिन्यू कर दिया, ये थ्री है, फोर से सेवन तक उनको डेजिग्नेट कर दिया, ये एट से इलेवन तक और ये ट्वेल्व से फिफ्टीन तक। मस, मसला वही है, ज़ीरो ज़ीरो पे फर्स्ट लाइन एक्टिव होगी, ये फर्स्ट लाइन, ये इसकी फर्स्ट लाइन, ये इसकी फर्स्ट लाइन। ज़ीरो वन पे इस डिकोडर में ये लाइन एक्टिव हो सकती है, ये हो सकती है, ये हो सकती है। डेजिग्नेशन इसलिए कि हमें फोर टू सिक्सटीन लाइन का एक्सपोजर मिल सके। आई होप आपने इसको अंडरस्टैंड किया होगा। Thank you.